आज हम mumbai special street food बनाएंगे pav bhaji. पर जब भी हम pav bhaji घर पे बनाते हैं तो उसमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत लग जाती है सब्जियों को मैश करने में। पर आज जिस तरीके से हम pav bhaji बनाएंगे उसमें आपको ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और यह झटपट से तैयार हो जाएगी। तो चलिए हम रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मुझे सब्जियाँ बॉईल करनी है जो हम कुकर में बॉईल करेंगे। ये सब्जियाँ कुकर में बॉईल करने के बाद भी बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल pav bhaji का टेस्ट देंगे। तो यहाँ कुकर में सबसे पहले मैंने डाला आधा कटोरी फूल गोभी, आधी कटोरी गाजर, आधी कटोरी शिमला मिर्च, आधी कटोरी से थोड़ा कम आलू और मटर, और साथ ही में मैंने चार कली लहसुन की डाली है और थोड़ा सा क्रश करके अदरक डाला है। और साथ ही में मैंने डाला है थोड़ा सा नमक और पानी और एक चम्मच बटर। और अब हम एक विसिल आने के बाद इसे लो फ्लेम में पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। जब तक सब्जियां बॉईल हो रही हैं तब तक हम मसाले तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक पैन में तेल और बटर मिक्स करके डाला। पैन में हमें बटर के साथ ऑयल डालना ज़रूरी है, नहीं तो बटर जल सकता है। बटर मेल्ट हो जाने के बाद मैंने इसमें डाला एक बारीक कटा प्याज और बारीक कटी हरी मिर्च। प्याज को हमें पिंक होते तक भून लेना है। फिर हमें ऐड कर लेना है कूटा हुआ अदरक और लहसुन। अदरक लहसुन को हमें एक मिनट तक कच्चापन जाते तक ही भूनना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अदरक लहसुन फ्राई हो जाने के बाद मैंने इसमें ऐड किया टोमेटो प्यूरी। मैंने यहाँ दो टमाटर की प्यूरी ली है। साथ ही में मैंने ड्राई स्पाइसेस ऐड कर लिए, नमक, कश्मीरी लाल मिर्च, तीखी वाली लाल मिर्च, बहुत थोड़ी सी हल्दी और pav bhaji मसाला। सारी चीज़ों को हमें अच्छे तरीके से भून लेना है और टमाटर को तेल छोड़ते तक पका लेना है। टमाटर पक जाने के बाद मैंने इसमें ऐड किया बारीक कटा शिमला मिर्च, जिसे मैंने दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। इसके बाद मैंने ऐड किया बारीक कटा टमाटर और फिर से हमें टमाटर को चार से पाँच मिनट के लिए ढककर पकाना है। जब तक हमारी ग्रेवी रेडी हो रही है तब तक हम उबली हुई सब्जियों को मैश कर लेते हैं। उबली हुई सब्जियों को पानी से निकालकर सबसे पहले हम इसे पोटैटो मैशर का यूज़ करके अच्छे से मैश कर लेंगे। क्योंकि हमने इसे कुकर में बॉईल किया है इसलिए हमें इसे मैश करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, आसानी से मैश हो जाएंगे। हमारी सब्जियां भी मैश हो गई हैं और ग्रेवी भी रेडी है। तो हम दोनों चीज़ों को मिक्स करके पका लेते हैं। तो यहाँ मैंने बॉईल की हुई सब्ज़ी और ग्रेवी दोनों को ही अच्छे से मिक्स कर लिया है और दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून के करीब बटर, pav bhaji मसाला एक चम्मच और वेजिटेबल स्टॉक जो हमने बॉईल की हुई सब्ज़ी से अलग किया था। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढककर पकने देंगे। पंद्रह से बीस मिनट इसे पकाने से सारी सब्जियां अपना फ्लेवर छोड़ देंगी और pav bhaji बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। जब तक हम pav bhaji को पका रहे हैं तब तक हम यहाँ पे ब्रेड भी सेक लेते हैं। मैंने यहाँ पे दो पाव को साथ में बीच से स्लिट कर लिया और बटर के साथ पलट पलट कर अच्छे से सेक लिया। तो यहाँ पर हमारी पाव और pav bhaji दोनों ही बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.